हर्जस टीवी देख रहे सारी दर्शकां दा मैहमानी सिहत मंद गल्लां दे विच थोड़ा सारियां दा स्वागत करती हैं नाश्टा देन दा सब तो महत्तपूरण हिस्सा होंदा है ए दिन परशरीर नू सेहत मंद दे उर्जावान रखदा है इसलई पोस्टिक नाश्टा करना बहुत जरूरी है पहला दा सिर्फ पेंडो खेतर विच लोग सेहत नू बहतर बना लई सवीर दे नाश्टे विच पोंग्रे होई शोले मूंगी आदी खान दे सी एस समय शहर दे लोग वी पोंग्रे अनाज खान दे उतावले हन पोंग्रे अनाज नू सेहत लई बहुत वदिया मन्या जान्दा है एस समय सेहत मन्द रहन ले पोंग्रे अनाज दा सेवन करना बहुत जरूरी है आओ जान्दे या पोंग्रे अनाज आदा साड़े सेहत दे केड़े केड़े वदिया असर पेंदे हन खनेजे अतेघ्विटामेन दे पद्ध्ध नू वदओं दा है पुंगरन तो वाद अनाझ विच विटामेन दी समयत खनेज अतेघ्विटामेन दापद्ध वद जान्ता है एस तो इलावा प्रोटीन दे मात्रा भी वद जान्ती है स्टार्च दा कुछ हिसा चोटे पत्यां अते जड़ा नू बना ओना थे विटमीन सी बना ली वर्तिया जान्दा है पुंग्रे हो यानाज नू अम्रित वर्गा पोजन मन्ने आ जान्दा है रोजाना एस दा सेवन करन ले शरीर लंबे समय तक सेथ मंदते जवान रहें दा है ये व्यक्ति नू उर्जावान रखन विच भी मददकार हुंदा है स्पाउट खान दे वाद बहुत सारे फाइदे हुंदा है ये शरीर नू कई तरीक्या नाल सेथ मंद रख दे हैं अते मजबूत बना उन विच मदद करता है इना दा सेवन करन दे नाल खून साफ हुंद हैं अते बच्चेयां चमान सी कहते सारी दी कमजोरी दूर कर दी है गर्ब तारंतो वाद औरता इस दी वर्तो करती हैं स्पाउट दे सेवन आ वक वक तरह दे फाइदे हुंदे हैं डाइबिटीज दी बिमारी लई बहुत सारीयां सही जीवन शैली एते खुराग दी लोड यह टाइब टू डाइबिटीज वाले मरीज़ा लई गलुकोज कंट्रोल दा भी बहतर स्रोथ हैं ब्रोकली इंस्यूलीन प्रती रोद नू सुदार दी हैं सोया बीन स्पाउट दी वर्तो शुगर वाले व्यक्ति लेई वी लाप कारी हैं क्योंकि एस विच एंटी दिन दे हैं पर मुंगी तो इलावा मटर शोले बूंफली किड्नी बीन्स सोया बीन कंक आधी दाने दे भी पॉंग्रे रूप विच लाए जा सकते हैं इना नू स्वाद बन ओले टमाटर प्यास तनिया खीरा नीमबू काडी मिर्च अते नमक वर्गियां चीजा नू भी म पाइदे मंद हो सकता है जिडे जिम दे बहुत ही शोगीन हैं जिडे लगातार जिम जानते हैं जो लोग अपनी बॉडी दे रूटीन्स दे देख बाल करते हैं उनली ए नाश्ता बहुत ही वद्या साबित हो सकता है ते जिनाड़ी मेनू यानि की मानिनों दे उजासत थे बने रहो हर्जस टीवी देनाल हर्जस हर्था